Topic moist temperate conifer forest ecosystem. इससे पहले हमने जो है वो Moist Temperate Conifer फॉरेस्ट जो हैं वहाँ पे जो स्पेसिफिकली जो फॉरेस्ट की कंपोजिशन है वो हमने देखी है कि जो है वहाँ पे कोनिफर्स के ट्रीज़ भी हैं, वहाँ पे हर्ब्स भी हैं, श्रब्स भी हैं, ग्रासेस भी हैं और जो है वो एक एक फुल फ्लेज ग्रीन जो है वो फॉरेस्ट है। यहाँ पे मॉइस्चर की अमाउंट ज़्यादा है, विंटर में भी जो है वो रेनफॉल है, समर में भी जो है वो रेनफॉल है। और हमारे ये नॉर्दर्न एरियाज़ के जित जो फॉरेस्ट हैं ये जितने हेल्दी रहेंगे उतना ही जो है ये नीचे लोअर जो एल्टीट्यूड है वहाँ पे जो फॉरेस्ट हैं, वहाँ के जो एग्रीकल्चरल प्लेन एरियाज़ हैं वहाँ पे जो पानी आता है इन ऊपर से फॉरेस्ट से, तो उतना ही ज़्यादा क्लीन स्वीट पानी जो है वो हमें मीठा पानी मिलता रहेगा। ये हमारा सोर्स ऑफ जो है वो वाटर है, ये वाले जो मॉइस्ट फॉरेस्ट हैं और इनसे अपर जो एल्टीट्यूड के ऊपर जो बर्फ़ या ग्लेशियर्स हैं, तो इन इनका जो है वो हेल्दी होना जो है वो उतना ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम इन फॉरेस्ट को जो है वो काट देंगे तो वो बहुत सारे पत्थर, बहुत सारी जो टॉप लेयर है और ऐसी अनवांटेड चीज़ें जो हैं वो लेकर आएगा और वो पानी जो है ना सिर्फ जो है वो एकदम से बह जाने का जो है वो ज़रिया होगा, हम उसे कहीं रोक नहीं पाएंगे, वो जो है हमारे सिस्टम में, हमारे जो सॉइल है उसमें पेनिट्रेट नहीं कर, कर सकेगा, उसका जो वाटर लेवल है वो इतना ज़्यादा जो है वो राइज़ नहीं कर सकेगा। तो हम अपना एक पानी का बड़ा इम्पोर्टेंट सोर्स जो है वो उसको जो है लिमिटेड कर देंगे। अब इस इकोसिस्टम के अंदर देखते हैं कि वहाँ पे दरख्त हैं तो यकीनन जो है वहाँ पे जानवर भी हैं और वो जानवर वहाँ पे कैसे रखते हैं। अब कोनिफर जो फॉरेस्ट हैं या जो ट्रीज़ हैं वो फर ट्रीज़ होते हैं, टॉलेस्ट होते हैं ऑलमोस्ट। अब ये टॉलेस्ट ट्रीज़ में जो है वो सम टाइम लाइटनिंग होती है या थंडर स्टॉर्मिंग होती है, तो कोई एक जो लॉन्ग जो बड़ा सारा ट्री होता है वो जल जाता है, वो वो और वो डेड हो जाता है। उस डेड ट्री को जो है वो हम स्नैग्स कहते हैं। अब ये जो स्नैग्स होते हैं, ये जो बड़े बड़े ट्रीज़ होते हैं, उसके अंदर जो वुड पैकर होता है उसने बहुत सारे होल्स जो हैं वो किए होते हैं। अब ये जो वुड पैकर बेसिकली जो है वो इनमें होल्स करता है, उसने जो बोरर जो इंसेक्ट्स है जो कि इन ट्रीज़ को नुकसान पहुंचाता है, उसने उसको जो है वो खाना होता है। इस तरह एक तरह से वो वुड पैकर जो है इनफैक्ट उस जो वुड बोरर इंसेक्ट्स जो है उसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने का बायस बनता है। ये उसकी ज़िंदगी की एक्टिविटी है, लेकिन इसके साथ साथ वो कैविटीज़ जो है वो जनरेट करता चला जाता है, वो छोटी छोटी सारी कैविटीज़ जो है वो बनाता जा, जाता है।
लेकिन यही जो है वो स्नैक्स ट्रीज़, यही डेड ट्रीज़ जो है समटाइम बिल्कुल सीधे खड़े रहते हैं, कभी जो है वो गिर जाते हैं, कभी किसी दरख्त के सहारे गिरे होते हैं, कभी कहीं ज़मीन पे गिर जाते हैं। तो क्या ये जो है वो अ, किसी और काम में नहीं आ सकते? नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि जो इकोसिस्टम वो ये है कि जो चीज़ वहाँ पर है वो किसी न किसी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल हो रही है। और उसका फ़ायदा ये कि जो वुड पैकर्स ने होल किए थे उसमें बहुत सारे जो नेस्ट डिवेलिंग जो बर्ड्स वगैरह हैं वो वहाँ पे अपने नेस्ट बना लेते हैं, जो कैविटी डिवेलिंग्स हैं, ठीक है, वहाँ पे वो नेस्ट बना लेंगे। बाज़ू का जो है एक जो स्नैक ट्री होता है उसमें बीस से ज़्यादा होल्स होते हैं। अब वो वहाँ पे बर्ड्स जब नेस्ट बनाएंगे तो उसमें जो है वो अंडे भी देंगे। और बाज़ जो है वो ऐसी स्पैरोज़ हैं जो कि एक साल में दो तीन दफ़ा जो है वो ब्रूड रेयरिंग करती है, तो वो जो है प्रोटीनियस जो डाइट होती है वो अपने नेस्लिंग्स को जो है देती है। फॉर एग्जांपल वहाँ पर जो है वो कैनन ट्री स्पैरो जो है पाई जाती है और एक साल में वो वन टू थ्री जो है वो ब्रूड्स जो है वो प्रोड्यूस करती है और उसमें फोर नेस्लिंग्स यानी कि चार अंडे जो है वो देती है। और हर एक जो नेस्लिंग है उसका वेट एटीन ग्राम होता है। अब उन नेस्लिंग जो वो छोटे छोटे से उनके बच्चे हैं जो उस स्पैरो के, उसको जो है रोज़ाना की फीड जो है वो ट्वेंटी ग्राम इंसेक्ट्स जो हैं वो चाहिए। लिहाजा जो पेरेंट्स हैं वो ट्वेंटी ग्राम इंसेक्ट्स ला के उसको दे रहे हैं, जो है वो प्रोवाइड करते हैं। और चारों को प्रोवाइड करने हैं जो है ट्वेल्व ग्राम, तो ट्वेल्व इंटू फोर जो है वो ऑटोमेटिकली जो है वो इंक्रीज़ कर देगा जो जो इंसेक्ट्स जो हैं उनकी जो है कंजप्शन को। इस तरह बहुत सारे इंसेक्ट्स जो कि इन प्लांट्स को या दूसरे प्लांट्स को जो है नुकसान पहुंचाते हैं, ये उनको कंट्रोल करने का ज़रिया बन जाते हैं। और जो है ये वहाँ पे जो है वो उस इकोसिस्टम के अंदर जो है वो एक डिजीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिज्म को जो है वो ख़त्म कर रहे हैं। ये इंसेक्ट की पॉपुलेशन इस तरह से जो है वो रेगुलेट करते हैं। और बर्ड्स जो यहाँ पे इन डेड ट्रीज़ के जो होल्स हैं उनके अंदर जो बर्ड्स नेस्ट बनाते हैं वो ना सिर्फ इंसेक्टिवोर्स होते हैं बल्कि वो जो है वो जो है ग्रेन ईटर्स भी होते हैं। ये यहाँ पर हम देख सकते हैं कि मॉइस्ट टेम्परेट कोनिफर फॉरेस्ट में इस तरह से जो है वो स्नैक ट्रीज पाए जाते हैं। उनके जो है ये होल्स जो है वो हमें नज़र आ रहे हैं। इवन यहाँ पर भी जो है वो अपनी जो कोई नेस्ट जो है बना सकेगा, कोई परिंदा ये यहाँ पे नीचे गिर गया है, यहाँ पे नेस्ट जो है वो बना सकेगा। ये इस तरह नीचे अगर गिरा हुआ है यहाँ पे नेस्टिंग जो है वो होगी। यहाँ पर जो है वो ये यकायक ये वाला जो ट्री है ये बिल्कुल डेड हो गया। तो वो उसी इकोसिस्टम के अंदर रहते हुए जिसके इर्द गिर्द जो है वो ग्रीन ट्रीज़ हैं, वहाँ पर ये एक जो डेड ट्री है वो बहुत सारे जो बर्ड्स हैं और जो बहुत सारे एनिमल्स हैं उनकी छुपने की जगह, उनकी रिप्रोडक्शन की जगह, उनको एक शेल्टर जो है वो प्रोवाइड कर देगा अलॉन्ग विद द फूड जो कि वो इर्द गिर्द के सराउंडिंग्स में से जो है वो निकाल के ले आएंगे।
यहाँ पर जो है वो बड़ी खूबसूरत जो है वो और क्लोज़अप अक्कासी आप देख सकते हैं कि एक वुड पैकर जो है वो अपने जो है वो सीड्स है वो उन छोटे-छोटे जो उसने सुराख बनाए हैं उसके अंदर भी जो है वो जमा कर रहा है और ये ग्रेन्स बाद में निकाल लेगा। और यहाँ पर नीचे जो है वो आप देख सकते हैं ये जो है वो बीटल्स के लार्वाज हैं जो उसने कलेक्ट करने हैं, खाने हैं। इस तरह जो है वो उस ट्री को जो है जो नुकसान पहुंचाने वाले बीटल्स हैं उनको जो है वो खा लेगा। यहाँ पर दूसरी तरफ जो है वो हम देख सकते हैं कि ये जो है स्नैग ट्री जो है उसमें एक जो है स्पैरो ने घोंसला अंदर बनाया हुआ है। नीचे वाली की तरफ जो है एक आउल जो है उसने अपना घोंसला बनाया हुआ है। इसका मतलब है कि वही जो कैविटीज़ जो कि वुड पैकर ने जो थी बनाई थी वो मुख्तलिफ जो बर्ड्स हैं वो उनको अपना as a home, as a nesting site for reproduction जो है वो इस्तेमाल करें। वो उनका शेल्टर है, वो सराउंडिंग में से जो है वो अपना फूड इकट्ठा कर रहे हैं और अपने नेस्लिंग्स को जो है वो जो है वो पाल रहे हैं।